उतरप्रदेश में स्यासत अब और भी स्यादा गर्माती हुई दिखाई दे रही है दरसर चुनाव आयोग ने अब आगामी नगर निकाए चुनाव की तारीखों का एलान कर दिया है चार माई और ग्यारा माई की दिन नगर निकाए चुनाव को लेकर वोटिंग होगी और तेरा माई को नतीजे सामने आएंगे मैदान में इस वक्त कई ऐसे दल हैं जो उतराए हैं इन्ही में शुमार है बहुजन समाज पार्टी जो उप चुनाव में उतरती हुई नेजन नहीं आए लेकिन नगर निकाए चुनाव लिटमस टेस्क की तरह माने जा रहे हैं आगामी लोगसभा चुनाव के लिए साल 2024 में लोगसभा चुनाव होंगे और इन लोगसभा चुनाव के लिए नगर निकाय चुनाव को लेकर रणी तियाँ बनाई जा रही हैं रुक किया जाए यहां पर तमाम बिपक्षी दलों की तरफ जो इस वक्त बीजेपी के खिलाफ उतरते हुई दिखाई दे रहे हैं क्या बसपा सपा के साथ एक बार फिर से गठवंदन करेगी या फिर नहीं एक बार फिर से आपको बताएंगे इस खास रिपोर्ट के जरी है नमस्कार मैं प्राणशी राठोर और आप देख रही हैं निक्स्ट नाइन न्यूस दरसल ओपी राजवर सुभासपा प्रमुक ओपी राजवर बार बार डंके की चोड पर यही कह रही हैं कि अखलेश र्यादव को एक बार फिर से बहुजन समाज पार्टी के साथ गठवंदन कर लेना चाहिए लेकिन वहीं दूसरी ही तरफ मायवती साफतोर पर कह चुकी हैं कि नगर निकाय चुनाव हो या फिर हो ल इलान कर दिये गए हैं कि सपा अपने गठवंदन दलों के साथ निकाय चुनाव लड़ेगी लोग सपा चुनाव लड़ेगी लेकिन इसके बाद जैन चौधरी ने गठवंदन में कुछ और दलों को शामिल करने की संभावना जताई है इस दोरान जेडियो अध्यक्षिय ललन सिंग ने सपा के साथ गठवंदन को लेकर यहां पर आगामी चुनाव को लड़ने के संकेत दिये हैं लेकिन BSP चीफ मायवती का पार्टी नेताओं पर रविवार को लिया गया एक्षिन काफी जादा चर्जा में रहा जब महराष्ट के मुख्यमंत्री एकनाश ब्रज किशोर सिंग को पार्टी से बाहर का रास्ता दिखा दिया गया जिसका खामयाजा भुगतना पड़ा है एकनाश शिंदे के करीब होने के नाते मायवती के इस फैसले पर जम कर सियासी बवाल मचा हुआ है ऐसे में देखा जाए बीजेपी गठवंदन में अब भी य यहाँ पर सपाग गठवंदन को लेकर मायवती कुछ अलग फैसले ले सकती है क्योंकि यहाँ पर मायवती ने तमाम संकेत भी दे दिये हैं मायवती यहाँ पर तमाम संकेत देती हुई दिखाई दे रही है क्योंकि अब गठवंदन को लेकर यहाँ पर उमीदे एक बार फि किया कि अगर गेस्ट हाउस कांड ना हुआ होता तो शायद देश के केंदर में ये गठवंदन रास कर रहा होता देखना दिल्चस होगा क्या कॉंग्रेस पार्टी बीएसपी पार्टी यहां पर गठवंदन करती हुई नसर आएगी या फिर समाजवादी पार्टी भी पास रिपोर्ट में इतना ही बागी की तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहें नेक्स्ट नाइन न्यूज